Good evening friends, welcome to DIGI STUD. I am Ujjwal और आज मैं आपसे दो टॉपिक पे बातें करने वाला हूं। पहला टॉपिक है हमारा कि SSC CGL 2019-20 TIER 1 का जो CUT OFF है वो अगर हाई जाएगा तो क्यों जाएगा, विथ प्रूफ। ओके, एंड जो सेकंड टॉपिक है हमारा कि RESULT कब तक आएगा। तो चलिए हम लोग जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं और उससे पहले जो भी चैनल पे नए आए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ठीक है, ताकि SSC और रेलवे की जो भी इंफॉर्मेशन है वो मैं आपको तुरंत दे सकूं, और बेल आइकन को दबाना मत भूलना। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले देखो, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि हम लोग को एनालिसिस करने की ज़रूरत है 2016, 2015 और 2014 का CUT OFF। 2014 में देखो जनरल का जो SSC CGL TIER 1 का CUT OFF था वो था 96.5। 2015 में ज़्यादा बच्चों ने एग्ज़ाम दिया था तो CUT OFF भी बढ़ गया और प्लस नॉलेज भी बढ़ गई बच्चों की। और जनरल का 2016 में CUT OFF बहुत ज़्यादा चला गया क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बच्चों ने अप्लाई किया था। और दूसरी बात ये कि यूट्यूब उस समय बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म भी बन चुका था बच्चों की नॉलेज के लिए। आगे बढ़ते हैं तो देखो 2017 का जो CUT OFF है उसमें ये देखो कि टोटल 1,50,404 बच्चे सेलेक्ट हुए थे और जो जनरल का CUT OFF गया था वो 131 गया था। That's a normal cut off, lower than the previous one, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। हाँ, लेकिन 2017 में जो वैकेंसीज थी वो बहुत ज़्यादा नहीं थी, 8000 के आसपास थी। अब देखो आपने पिछले चार साल का CUT OFF देख लिया तो हम हमने ये अनुमान लगा लिया कि यार जो CUT OFF है वो अराउंड 130 के आसपास जाता है। लेकिन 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 अब देखो यहाँ पे मैंने कंपैरिजन किया हुआ है 2016 और 2017 के CUT OFFs का। देखो ये दोनों पोस्ट तो आप छोड़ ही दो क्योंकि इनकी CUT OFF तो हमेशा हाई जाती है, अब तो 160 प्लस जाती है। रिमेनिंग पोस्ट पे देखो, रिमेनिंग पोस्ट पे आपका जो 2017 में CUT OFF था वो 126.5 था, ये रिवाइज्ड ये CUT OFF निकाली गई थी, ठीक है। तो 2016 में काफ़ी ज़्यादा था। लेकिन अब देखो मैं मेन टॉपिक पे आता हूँ। मेन टॉपिक ये है कि 2018 का जो TIER 1 का CUT OFF है वो 137.07 पहुंच गया जनरल का, ठीक है। और मैं बता दूं ये आपका नॉर्मलाइजेशन के बाद था। 2018 से एक नई चीज आई नॉर्मलाइजेशन। नॉर्मलाइजेशन के बाद आपका जो CUT OFF है वो इतना हो गया, तो बहुत ज़्यादा तो नहीं है, 2016 के कंपैरिजन में तो ज़्यादा नहीं है, ठीक है। अब मैं आपको ये बताता हूं कि कितने बच्चों ने एग्जाम दिया था।
ये देखो, लगभग आठ लाख छत्तीस हज़ार लोगों ने एग्ज़ाम दिया था, यानी टोटल अप्लाई जितने किए थे, लगभग 25 लाख बच्चे अप्लाई किए थे, उसमें से सिर्फ 32 परसेंट ने ही एग्ज़ाम दिया था, क्योंकि 2017 के एग्जामिनेशन में काफ़ी गड़बड़ियां सामने आई थी, चीटिंग के केसेस सामने आए थे, इस वजह से सुप्रीम कोर्ट में भी मामला फंसा हुआ था। तो बहुत सारे बच्चों को एसएससी पे जो भरोसा है वो लगभग लगभग ख़त्म हो चुका था। लेकिन अब असली गेम आता है। देखो, इसमें जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं वो वन लाख सेवेंटी फोर थाउजेंड है, बड़े हुए हैं, पिछली बार से काफ़ी ज़्यादा बड़े हुए हैं। क्यों? क्योंकि वैकेंसी आपकी मैं बता दूं लगभग दस हज़ार या ग्यारह हज़ार वैकेंसी थी, ठीक है, बहुत ज़्यादा वैकेंसी है, काफ़ी वैकेंसी है, ग्यारह हज़ार से ऊपर थी, ग्यारह हज़ार प्लस वैकेंसीज थी, तो इसलिए कट ऑफ भी आपकी थोड़ी हाई गई थी। अब मैं आपको बता रहा हूं, ये तो 137 गया हुआ है ना, सिर्फ 8 लाख बच्चों ने जब एग्जाम दिया था तब 2019 में लगभग 30 लाख लोगों ने फॉर्म भरा था, 30 लाख प्लस लोगों ने फॉर्म भरा था। और आपको मैं बता दूं, एग्जाम लगभग 15 लाख लोगों ने दिया है। अगर 15 लाख लोगों ने एग्जाम दिया है तो आप समझ सकते हो कट ऑफ कितनी हाई जाने वाली है। आप पिछले पिछले साइड में देखो, यहाँ पे सिर्फ आठ लाख छत्तीस हज़ार लोगों ने एग्जाम दिया था तो कट ऑफ 137 गई थी। और मैं वैकेंसी भी देख रहा हूँ, वैकेंसी को मत भूलना, ठीक है। ये जो, ये देखो, ये जो आपके टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स जिन्होंने एग्जाम दिया और जिन बच्चों का सिलेक्शन हुआ टायर टू के लिए, टायर टू और थ्री के लिए, उन बच्चों में देखो सिर्फ ट्वेंटी परसेंट ही हैं, ठीक है, बीस प्रतिशत लोगों का ही सिलेक्शन हुआ है टायर टू के लिए। अब मैं आपको बता रहा हूं, अगर पंद्रह लाख बच्चे एग्जाम दिए हैं तो सिर्फ बीस प्रतिशत लोगों का ही होगा, बीस प्रतिशत नहीं, सॉरी सॉरी बीस प्रतिशत नहीं होगा, ठीक है, और कम होगा, क्योंकि इस बार आपके पास वैकेंसी पता है कितनी है, वैकेंसी टेबल अभी कल ही आई है और मैं आपको बता दूं वैकेंसी लगभग नाइन थाउजेंड प्लस है, पिछली बार से कम है, पिछली बार से बहुत कम है, ठीक है। और वो जैसा कि आपको पता था कि होना भी था, क्योंकि गवर्नमेंट चाह रही है कि उसके एक्सपेंसेस कम हो, तो जो नए रिक्रूटमेंट्स हैं वो जाहिर सी बात है वो कम होंगे, लेकिन फिर भी नाइन थाउजेंड प्लस कुछ होता है, वैकेंसी काफ़ी अच्छी है, 2017 के कंपैरिजन में तो ज़्यादा ही है। तो अब मैं बता दूं नाइन थाउजेंड प्लस वैकेंसीज है और 15 लाख बच्चों ने एग्जाम दिया है। तो अब जनरल का जो कट ऑफ है वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। जनरल का जो कट ऑफ जाएगा वो 140, हाँ, बहुत लोगों को शौक लगने वाला है, कुछ लोगों को बुरा भी लगेगा और कमेंट भी करेंगे कुछ अच्छा अच्छा, मुझे पता है।
लेकिन कोई बात नहीं, देखो सच कड़वा होता है और ये सही बात है। 144 से लेकर 146 तक जाएगा, ये कट ऑफ जाएगी। और मैं बता दूं ये आफ्टर नॉर्मलाइजेशन है, आफ्टर नॉर्मलाइजेशन मैं स्कोर बता रहा हूं आपका। ओबीसी का भी बताता हूं, ओबीसी का कट ऑफ जाएगी आपकी लगभग 138 टू 141। आपको मैं बता दूं देश की आधी आबादी ओबीसी है। अगर 15 लाख बच्चों ने एग्जाम दिया है तो इसमें आप मान के चलो साढ़े सात लाख बच्चे ओबीसी होंगे, तो साढ़े सात लाख बच्चे ओबीसी हैं तो जनरल्स कम नहीं होंगे। देखो जो मेरा रेंज है वो थ्री का ही है, ठीक है, थ्री मार्क्स का ही रेंज मैंने रखा है। बहुत सारे देखो अब आप बोल रहे हो कि मैंने क्या मेरा पर्सपेक्टिव रहा होगा, मेरी क्या प्रायर इन्फॉर्मेशन रही होगी। अगर कोई नॉवेल भी निकालता है राइटर तो उसके पीछे बहुत सारी उसकी प्रीवियस नॉलेज भी मायने रखती है, ठीक है, उसकी सोच मायने रखती है। मेरा भी प्रीवियस नॉलेज ये है कि मैंने बहुत सारे यूट्यूब के वीडियोस देखे, अच्छे अच्छे यूट्यूबर्स के वीडियो देखे जो जिन्होंने सो कॉल्ड सर्वे किया हुआ था, ठीक है, सर्वे में उनके जो रिजल्ट्स आए थे उसके आधार पर उन्होंने अपने अपना एनालिसिस निकाला था। लेकिन मैं बता दूं कि मैंने यूट्यूब यूट्यूबर्स का एनालिसिस किया है कि क्या कट ऑफ हो सकती है उसके आधार पे, और प्लस मैं आपको बता दूं वैकेंसी के आधार पे और जो जितने बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है पिछले साल के कंपैरिजन में उसके आधार पे मैं बता रहा हूं कि 144 से नीचे नहीं जाने वाला। या तो 144 जाएगा या तो 140 प्लस 44 प्लस ही जाएगा जनरल की कट ऑफ। और ओबीसी का भी आपको देख के थोड़ा सदमा टाइप लग गया होगा जिनका इसके आसपास मार्क्स आने वाला है। उम्मीद करिए कि नॉर्मलाइजेशन के बाद आपके मार्क्स इतने बड़े आए कि 144 को क्रॉस कर जाए, तो फिर आपका चांस है। मुझे पता है कि बहुत लोग अभी मुझे गालियां भी दे रहे होंगे और बहुत लोगों को सदमा भी लग रहा होगा। एससी का मैं बता रहा हूं आपको, एससी का 121 से लेके 125 के बीच में जाएगा और एसटी का जाएगा आपका 107 टू 111। अब जब RESULT आएगा तो आप खुद ही मैच करा लेना। तो ये बात हो गई हमारी कट ऑफ की, हाँ, जो कि हाई जाने वाली है, ये सच बात है। अब बात होगी हमारी कि RESULT कब तक आने वाला है TIER 1 का। अब जो TIER 1 का RESULT है ना, वो मैं आपको बता दूं, वैकेंसी टेबल आने के बाद जो RESULT है वो आपका 2-3 दिन में आ जाएगा। हालांकि SSC ने बोला था कि वो जो RESULT निकालेगा वो जून में निकाल देगा, लेकिन जून तो आज ख़त्म, ठीक है, जून का महीना आज ख़त्म हो जाएगा। तो वैकेंसी टेबल आने के बाद एक्चुअली उनको ना एनालिसिस करना पड़ेगा कि वैकेंसी के हिसाब से हमारे कितने बच्चे टोटल सेलेक्ट होंगे, उसके हिसाब से ही वो कट ऑफ जारी कर पाएंगे। तो दो तीन दिन लगेंगे। आपके सारे बच्चों के मार्क्स तो ऑलरेडी फीड हो चुके हैं, उनको बस देखना है कि वैकेंसी के हिसाब से कितने बच्चे हमें लेने हैं। बी पॉजिटिव, उम्मीद है कि आपके मार्क्स अच्छे आएंगे। मैं तो यही उम्मीद करूंगा कि मेरा जो एनालिसिस है, जो मैंने कट ऑफ बताई है, उससे कम ही कट ऑफ हो, ताकि बहुत सारे बच्चे tier two tier three exam दे सकें। तो अगर वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना, शेयर ज़रूर कर देना, अपने दोस्तों को दिखाना और बेल आइकन दबाना मत भूलना, ठीक है। और जैसे ही RESULT आती है मैं तुरंत आपको खबर कर दूंगा, तो तुरंत सब्सक्राइब कर दो चैनल को। Stay motivated and keep studying. Thank you.